इस ज़ॉम्बी अपोकलिप्टिक वर्ल्ड में रिक अकेला सरवाइव कर चुका था और जब उसकी आंख खुली तो शायद पूरी दुनिया ही ज़ॉम्बी में कन्वर्ट हो चुकी है। बट यहाँ उसे होप थी कि वो अपनी बेटे और वाइफ दोनों को ढूंढ कर रहेगा, जिसके लिए वो कुछ लोगों से मिलकर सीधा निकलता है एटलांटा की तरफ। बट ये उसकी सबसे बड़ी गलती थी। शहर में आते ही उस पर बहुत सारे ज़ॉम्बीज ने अटैक कर दिया और अपनी जान बचाने के लिए उसे बंकर में छुपना पड़ा। और अब वो इस बंकर से बाहर नहीं निकल सकता है क्योंकि चारों तरफ ज़ॉम्बीज ही ज़ॉम्बीज हैं। बट यहाँ उसके रेडियो पे सिग्नल आते हैं और कोई उसको बेवकूफ़ बोलता है जो इतने बड़े हर्ड के बीच में जाने की मिस्टेक करेगा, ये ज़ॉम्बी खतरनाक है और वो अब उसके चारों तरफ है। अगर उसे सरवाइव करना है तो लेफ्ट साइड में सीधा भागे, उसको इतना रिस्क तो उठाना पड़ेगा। बट यहाँ रिक को लगता है कि उसके हथियार वाला बैग जो उस ज़ॉम्बीज के बीच में पड़ा है उसे वो भी तो उठाना है। बट उसके लिए साफ मना करता है जो रेडियो वाला बंदा था और बोलता है कि अगर तुझे अपनी जान बचानी है, जो गन तेरे पास है उसको लेके भाग। यहाँ पर रिक उसके कहने पे बाहर निकलता है, कुछ ज़ॉम्बीज को मारता है और अपने साथ एक गन और ग्रेनेड को लेकर सीधा भागने लगता है उन ज़ॉम्बीज को मारते हुए। यहाँ पर उससे ग्लेन मिलता है जिसके रेडियो सिग्नल की हेल्प से वो अब तक बच पाया था और दोनों अब भागने लगते हैं जान बचा के इन ज़ॉम्बीज से जो उनका पीछा कर रहे हैं। यहाँ ग्लेन उसे एक सीढ़ी चढ़ाकर ऊपर बिल्डिंग पे ले जाता है और एक्सप्लेन करता है कि वो लंबे टाइम से उस पर नजर रख रहा था, कोई बेवकूफ़ी होगा जो सिटी में अकेला आएगा। नेक्स्ट मोमेंट पे वो ग्लेन से पूछता है कि उसकी हेल्प क्यों की। यहाँ पर ग्लेन बोलता है कि शायद वो एक बहुत बड़ा बेवकूफ़ है, बट उसे लगता है कि अगर मैं कभी प्रॉब्लम में फंसूं तो कोई मेरी भी हेल्प करे। यहाँ पर ये दोनों उतरने लगते हैं और पता चलता है कि ग्लेन अकेला नहीं है, उसकी पूरी टीम है और वो अपनी टीम के साथ यहाँ पर खाना चुराने आया था सिटी में। और नेक्स्ट मोमेंट पे जैसे ही वो बिल्डिंग से नीचे उतरते हैं उन्हें दो ज़ॉम्बीज नजर आ रहे थे, बट उसके टीम मेंबर उन्हें मार के सीधा अंदर लेके जाते हैं, जहां पर एंड्रिया रिक पर बहुत गुस्सा है क्योंकि उसने गोली की आवाज से बहुत सारे ज़ॉम्बीज को उनकी तरफ अट्रैक्ट कर दिया है और अब शायद वो चुपचाप यहाँ से भाग नहीं पाएंगे और उनकी मौत होगी रिक की वजह से। और ये सुनकर हर कोई इमोशनल होने लगता है और रिक को पता चलता है कि आवाज से ये ज़ॉम्बीज अट्रैक्ट हो रहे थे उनकी तरफ, जिससे अब उनका बचना थोड़ा मुश्किल था। नेक्स्ट मोमेंट पे और गन शॉट सुनाई देते हैं जहां पर डिक्सन, उनका एक टीम मेंबर, रूफ टॉप से इन ज़ॉम्बीज पे गोलियां चला रहा है एक बेवकूफ की तरह। बट तभी टी डॉग उससे आर्ग्यू करने की ट्राई करता है तो डिक्सन इसे पटक पटक कर मारता है और रिक के हेल्प करने पे रिक को भी मारने की कोशिश करता है। नेक्स्ट मोमेंट पे गन निकाल के एक्सप्लेन करता है कि भैया इस ग्रुप का मेंबर और हेड डिक्सन है, उसी की मर्जी चलेगी, चाहे वो कुछ भी करे, मरेंगे तो भी उसी के लिए। ये सुनकर हर कोई डर चुका था, बट रिक नेक्स्ट मोमेंट पे उसको मारता है, उसको हथकड़ी पहना के वहां पर बांध देता है जिससे और वायलेंस ना हो और वो यहाँ से निकलने का कोई सेफ रास्ता ढूंढ पाए, जिसको देख डिक्सन बिल्कुल भी खुश नहीं होता। और नेक्स्ट मोमेंट रिक उसे एक्सप्लेन करता है कि जब तक वो अपना बिहेवियर सही नहीं करेगा वो उसे ऐसे ही बांध के रखने वाला है। यहाँ पर आपस में लड़ने का कोई फायदा नहीं है जब ज़ॉम्बीज उन पे फीड करने के लिए बैठे हों। और अब जब सब कुछ शांत हो ही चुका है, यहाँ पर रिक प्लान बनाता है क्यों ना सीवेज सिस्टम का यूज किया जाए यहाँ से निकलने के लिए, क्योंकि यहाँ वैसे भी रेडियो सिग्नल काम नहीं कर रहा है और उनकी हेल्प करने के लिए कोई नहीं आएगा। यहाँ पर हर कोई उसकी बात से एग्री करते हुए नीचे जाने लगता है, जहाँ पर ग्लेन खुद को वॉलंटियर करता है अपने दोस्त के साथ सीवेज में जाकर रास्ता ढूंढने के लिए। यहाँ पर जैसे ही वो दोनों अंदर जाते हैं, थोड़ी दूर बाद आयरन रोड्स लगी हुई थी, जिसको तोड़ने का भी वो प्लान बना ही लेते हैं कि इसको तोड़ के निकल जाएंगे। बट तभी वहां से उन्हें एक ज़ॉम्बी अटैक करता हुआ नजर आता है जो चूहों के ऊपर फीड कर रहा था। ये देख के वो समझ चुके थे कि सीवेज सिस्टम के अंदर भी ज़ॉम्बीज हैं, तो यहाँ से जाना भी बिल्कुल सेफ नहीं होगा। वहीं रिक और एंड्रिया शॉप में देख पा रहे थे कि किस तरह ज़ॉम्बी ग्लास को तोड़ने ही वाले हैं। यहाँ पर एंड्रिया सॉरी भी बोलती है रिक से उस पर गन तानने के लिए, बट यहाँ पर रिक ने उसे माफ कर दिया था क्योंकि वो डरी हुई थी और इस हालत में कोई भी ऐसा करता। और यहाँ अब एंड्रिया उस शॉप में देख पाती है एक मरमेड पेंडेंट को, जिसे लेने के बाद रिक्वेस्ट करती है कि वो पुलिस ऑफिसर है रिक, तो उसे माफ करे। ये वो अपनी बहन के लिए लेके जाएगी जिसका फेवरेट कैरेक्टर ही मरमेड है। यहाँ पर रिक को कोई प्रॉब्लम नहीं थी क्योंकि दुनिया पूरी तरह से बदल चुकी है और अब शायद पुलिस का काम ही नहीं है, क्योंकि यहाँ ज़ॉम्बीज ही हुड़ दबंग दबंग करते हुए घूमते हैं, तो अब पुलिस सिर्फ सर्वाइव ही कर सकती है अपने कुछ दोस्तों के साथ में। वहीं ज़ॉम्बीज ने फर्स्ट ग्लास भी तोड़ दिया था, जिससे हर कोई डर के पीछे हटने लगता है क्योंकि उनका फर्स्ट प्लान तो फेल हो चुका है। तो वापस जाते हैं छत पे डिस्कशन करने के लिए, जहां डिक्सन उनका मजाक उड़ा रहा था कि अगर वो असली हीरो है तो बच के दिखाएं, क्योंकि यहां से निकलना लगभग नामुमकिन ही था उनके लिए, क्योंकि चारों तरफ ज़ॉम्बीज है और उनके पास कोई रास्ता नहीं है यहाँ से भागने का। बट तभी उन्हें नजर आती है दूर से बहुत सारी कंस्ट्रक्शन साइट पे कार्स, क्योंकि कंस्ट्रक्शन साइट है तो कीज भी आसपास ही होंगी जिसको लेके वहां से भाग सकते हैं। बट इन ज़ॉम्बीज का क्या करें जो यहाँ पर परेड करने लग रहे हैं लंबे टाइम से, वो उन्हें देख सकते हैं, सुन सकते हैं और स्मेल भी कर सकते हैं। अगर ये तीनों चीज़ों ने कर ली तो वो मून वॉक करते हुए उनके पास जाएंगे और उन्हें खा लेंगे। तो उनके पास कोई आइडिया होना चाहिए इन सब के बीच से निकलने का। तभी रिक अपना फिर से दिमाग लगाता है और उसे लगता है कि शायद अगर हम ज़ॉम्बीज जैसा स्मेल करें तो शायद उनके बीच में घुल मिल जाएं और वहां से निकले, जिसके आइडिया पे हर कोई एग्री नहीं था, बट उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। यहाँ पर रिक और ग्लैन खुद को रेडी करते हैं इस एक्सपेरिमेंट के लिए और बाहर मारा हुआ एक ज़ॉम्बी को पकड़ के लाते हैं जो उन्हें थोड़ी देर पहले मारा था, और उसकी आईडी निकाल के बताते हैं किस तरह वो एक टाइम पे ह्यूमन ही था, बट अब वो मर चुका है तो उसको पूरी तरह से काटते हैं, बिल्कुल चटनी बना देते हैं उसकी एक एक करके। और ये देख के बहुत सारे डिस्कस्ट हो चुके थे मेरी तरह, बट उसकी बॉडी को अपने बॉडी पे लीपने लगते हैं जैसे कि स्ट्रॉबेरी जूस, और फिर बाहर जाते हैं टेस्ट करने के लिए कुछ ज़ॉम्बीज के बीच में। और यहाँ ज़ॉम्बीज उनको बिल्कुल भी आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे थे स्मेल से, क्योंकि वो भी ज़ॉम्बी जैसा ही स्मेल कर रहे थे, बदबूदार। और तभी उनका प्लान जैसे ये सक्सेसफुल हुआ, बाकी लोग तो सीधा छत पे चढ़ गए दूर से नोटिस करने के लिए कि ये जिंदा बचेंगे भी क्या नहीं। वहीं पर रिक और ग्लैन धीरे धीरे चलते हुए वहां से निकल रहे थे सीधा कंस्ट्रक्शन साइट की तरफ, जहां पर उन्हें गाड़ी मिलनी है।
यहाँ पर ग्लेन थोड़ा डरा हुआ है, बट रिक रिक्वेस्ट करता है कि बिल्कुल भी उनको डाउट मत होने दे, चुपचाप सीधा सीधा चलता रहे। यहाँ उनका ये प्लान कामयाब देखकर हर कोई एक्साइट होने लग रहा था, बट टी डॉग फिर भी ट्राई कर रहा है रेडियो सिग्नल का, और वो दूर वाले कैंप में किसी तरह मैसेज दे पाता है कि वो एक बिल्डिंग के अंदर स्टक हो चुके हैं और शायद वो बच नहीं पाएंगे। ये सुन के हर कोई वरीड था, बट शेन उन्हें वहां जाने से रोकता है क्योंकि उनने खुद चूज किया था फूड सप्लाई लाने के लिए, और प्लीज कोई भी ग्रुप को छोड़कर ना जाए। ये देखकर हर कोई सैड होने लगता है कि शायद उनके अब दोस्त नहीं बचेंगे, और वहीं सब लोग अपने काम में वापस जुट जाते हैं। यहाँ लोरी जैसी जंगलों में जाती है फूड ढूंढने के लिए, तभी उस पर शेन अटैक करता है सिर्फ गुलू गुलू करने के लिए। यहाँ पर शेन अपने ही बेस्ट फ्रेंड की बंदी पे डोरे डाल चुका था उसकी मौत के बाद, क्योंकि उन्हें तो लग रहा था ना कि रिक मर चुका है तो अब मूव ऑन करना चाहिए। यहाँ उनके इंटीमेट होने के बाद लोरी ये भी देख पा रही थी कि किस तरह शेन उनके बेटे कार्ल के लिए एक फादर फिगर बन चुका है, जिससे वो खुश थी। और वहीं असली फादर इन ज़ॉम्बीज के बीच मून वॉक करते हुए किसी तरह सरवाइव कर रहा था ग्लेन के साथ में, बट तभी ये कहावत तो आपने सुनी होगी,
भाई यहाँ पे क्या हो रहा है भाई, यहाँ पे क्या हो रहा भाई, ये कहाँ फंस गया भाई मैं।
वही इनके साथ भी हुआ। एकदम बारिश होने लग गई और इस बारिश से जितना भी उनके ऊपर ज़ॉम्बी वाला जैम लगा हुआ था, उनका खून, वो सब बह के गिरने लगता है और अब ये ज़ॉम्बीज उन्हें स्मेल कर पा रहे थे। ये देख कुछ ज़ॉम्बीज उन पर अटैक करते हैं, बट यहाँ पर वो उन्हें मार के भागने लगते हैं इन ज़ॉम्बीज के आगे आगे, और पूरी बारात ज़ॉम्बीज की इनके पीछे पीछे आने लग रही थी। यहाँ पर वो किसी तरह एक फेंसिंग को कूद कर गाड़ी में बैठते हैं और दो तीन ज़ॉम्बीज को तो कुचलते हुए वहां से भाग जाते हैं। और ये देख के उनका पूरा ग्रुप टेंस था कि ये बंदे उन्हें धोखा दे के छोड़ के यहाँ से जा चुके हैं। बट रिक का प्लान था कि वो थोड़ी दूरी पे जाएं, एक और गाड़ी उठाएं और उस गाड़ी से सारे ज़ॉम्बीज को डिस्ट्रैक्ट करें, जिससे कि वो दूसरे लोगों की जान बचा सके। यहाँ पर ग्लेन एक सुपर कार लेकर पूरे सिटी में शोर मचा रहा है, जिससे कि ज़ॉम्बीज उसका पीछा करें और रिक जाकर उसके दोस्तों की जान बचा ले। ऐसा होता भी है। यहाँ रिक चुपचाप बिल्डिंग के पास पहुंच चुका था, जिसे देख हर कोई नीचे जाने लगता है और डिक्सन रिक्वेस्ट करता है कि उसकी भी जान बचा लो। और यहाँ टी डॉग को उस पर तरस आता है, उसकी हेल्प करने जा ही रहा था, बट तभी हथकड़ी की चाबी गलती से एक पाइप में उससे गिर जाती है और अब उसके पास टाइम नहीं है डिक्सन के साथ रुकने का, क्योंकि उनके पास कुछ ही मोमेंट होंगे यहाँ से भागने के। तो उसे सॉरी कह के गेट को लॉक करके चला जाता है, जिससे कि वो ज़ॉम्बीज से बचा रहे। नेक्स्ट मोमेंट पे वो सब जाने लगते हैं, जहां अब ज़ॉम्बीज सारे ग्लास तोड़ के बिल्डिंग के अंदर आ रहे थे। यहाँ वो जल्दी से गाड़ी में बैठ वहां से भागने लगते हैं, जहां पर उन्होंने डिक्सन को पीछे छोड़ दिया था, जिसके लिए टी डॉगी बहुत ज्यादा गिल्टी फील कर रहा था, बट अब वो इसमें कुछ नहीं कर सकता है और सीधा जाने लगता है टाउन से बाहर। और वहीं हम ग्लेन को भी देख पा रहे थे, जो अपनी सुपर कार को भगाते हुए सिटी के बाहर तो ले जा रहा है, बट वो अकेला है और एक्साइटेड भी कि उसको ये मौका मिला सबकी जान बचाने का। अब देखते हैं जान बचा के जाएंगे कहाँ अगले एपिसोड में।
और रिक जब शेन से मिलेगा तो इन दोस्तों के बीच होगा क्या, जानते हैं अगले एपिसोड में। तब तक के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहें show time explainer amazing series के लिए।